असलाम अलेकूम वन क्लास कैसे आप सब उमीदा ठीक होंगे आज है हफता 25 जुलाई 2020 हफता 25 जुलाई 2020 आज हम पेज करेंगे पेज नंबर 114 पेज नंबर 114 पेज नंबर 114 पर है जीम वावलिवा बेज जवाब दाल ये नून गुना दें जवाब दें ये सवाल है हमने इनके जवाब देने हैं सवाल क्या है दाल ये सीन देश काफलका देश का काफ येर्या क्या देश का क्या मिमत उइमत लांबेलब मतलब हिववा हो तेलिकता होता इ Cambodia है देश का क्या मतलब होता है ये सामने लाइन ले गई हुई है अब इस पे हम इसका जवाब लिखेंगे दाल ये सीन देश काफलिफ का मीम तो इमत लाम बेलब मतलब हे बढ़िये है वाउ तोई नून वतन देश का मतलब है वतन देश का मतलब है वतन ये इस सवाल का जवाब है देश का क्या मतलब है देश का मतलब है वतन अपने इसी लाइन में आंसर को पूरा करने है बेटा ठीक है और लास में फूल स्टॉब देश का मतलब है वतन नेक्स्ट अब इसका जवाब लिखेंगे अलिमदान, नून, खेवाखो चोटी-चोटी राइटिंग में लिखेंगे आँखों का तेलिटा, रेलिवरा, तारा नोटेट को मार्ज में लिखेंगे आँखों का तारा, काफलिका मीम तो इमत, लाम बेलब, मतलब हे बढ़िये है मीचे आप लोग एक लाइन ड्रा करेंगे और लिख लेंगे ठीक है बटा? आँखों का तारा का मतलब है बे हे ते बहुत, पे यलिवरा, बहुत प्यारा आँखों का तारा का मतलब है आँखों का तारा का क्या मतलब है आँखों का तारा का मतलब है बहुत प्यारा नेक्स्ट है मिलती जुलती आवाज वाले लफसों को मिलाएं जो एक जैसी आवाज वाले लफसों गे उन्हें हमने मैच करना है मिलती जुलती आवाज वाले लफ़सों को मिलाएं हम कम ये एक जैसे अलफ़ाज हैं मिलती जुलते हैं दोनों की आवाज सेम आती हैं हम कम हम कम इसको आप लोग मैच करेंगे बिटा आप लोग स्केल रखके मैच करेंगे ऐसे मैचिंग नहीं करेंगे हम कम इन्होंने पहले एक मैच करके दिखाया हुआ बाकी दो हमने फुद मैच करने हमारा तारा हम कम शान आन शान आन लवज शान को हम लोग मैच करेंगे इस तरह यहां तक बेटा आपके लोगों का काम है पे नमबर 114 फुल करना है एक बार फिर से पढ़ लेते हैं देश का क्या मतलब होता है देश का मतलब है वतन आखों का तारा का क्या मतलब है आखों का तारा का मतलब है बहुत प्यारा मिलती चुलती आवाज वाले लवजों को हम, कम, शान, आन यहां तक आप लोगों का आज का काम है बहुत अच्छे तरीके से और इसी तरह से नीट राइटिंग कीजिएगा ठीक है बेटा